Autism में basically impairment रहती है social communication की जिसके साथ में बच्चा कुछ stereotypical repetitive behavior कर रहा होता है ये लक्षन वो है जो हमें indicate कर सकते हैं कि शायद हमारे बच्चे के अंदर कुछ problem develop हो रही है जैहिन दोस्तों मैं Dr. Kamal Agarwal आपका स्वागत करता हो हमारे चानल पर आज हम बात करेंगे red flags और warning signs of autism कैसे हम अपने बच्चे को देखकर उसके कुछ हरकते या उसके कुछ symptoms को देखकर ये पता लगा सकते हैं कि क्या इसके अंदर autism जैसी बिमारी हाने के chances है तो दोस्तों autism एक neurodevelopmental disorder है जिसके उपर हमने काफी videos मनाए है और आप हमारी playlist के अंदर उन videos को जाके देख भी सकते है Autism में basically impairment रहती है social communication की जिसके साथ में बच्चा कुछ stereotypical repetitive behavior कर रहा होता है मतलब क्या अगर हम ऐसे देखें तो बच्चा socially communicate नहीं करेगा बातचीत नहीं करेगा हो सकता है उसके पास verbal language भी ना हो वो बोलचाल की भाशा का इस्तिमाल भी शायद ना कर रहा हो और इन सब के साथ में कोई एक abnormal stereotypical behavior होगा जिसको वो बार-बार repeat कर रहा होगा हो सकता है वो head nodding करे, body को shake करे या किसी चीज़ को लेकर उसको अपने hand में हिलाता रहे और हो सकता है वो verbal है तो किसी poem या किसी rhyme को बार-बार repeat करता रहे कुछ sounds निकाले जो abnormal है या उस situation में use जरूरत से जादा नहीं होने चाहिए तो दोस्तो आज हम बात करेंगे warning signs of autism के बारे में सबसे पहला है अगर बच्चा finger point करके दूसरी चीज़ों को नहीं दिखा रहा है किसी चीज़ में interested है लेकिन उस तरफ finger को point करके नहीं बता रहा है inconsistent और reduced use of eye contact नहीं बना रहा है या जितना जरूरत है उतना जादा नहीं बना रहा है especially नए लोगों के साथ में या वो लोग जिने वो जानता नहीं है social smile नहीं है लोगों को देखता है तो उनके साथ में smile नहीं करता है और अगर हम उस से बात करें कुछ हस के बात करें तो वो respond नहीं कर रहा है gestures और facial expressions जो दूसरे के हैं उनको बच्चा respond नहीं करता अगर हम अपनी आखों को बढ़ा करके बोलें फ्राउन करके दिखा रहे हैं या smile करते हैं तो उसको हो सकता है बच्चा socially reciprocate या smile करके या उसको understand ना करें more interest in looking at objects other than people's faces चीज में खिलोनों में या objects में बच्चे का interest ज़्यादा रहता है लोगों के मुकाबले हम इनसान के अंदर focus कम करेगा चीजों के अंदर उसका ध्यान ज़्यादा रह सकता है may be content to spend extended periods of time alone अकेला बैठना उस बच्चे को बहुत ज़्यादा पसंद आ सकता है group में या और बच्चों के साथ में खेलना ज़्यादा पसंद नहीं है parents की attention पाने के लिए कुछ खास नहीं करता है doesn't follow or look when someone is pointing at something doesn't bring a toy or other item to parent to show them मतलब अपने parents की attention के लिए चीजों को ला कर बच्चा दिखाता नहीं है ना ही वो किसी direction में जब हम point करते हैं तो उस तरफ उसको follow करने की कोशिश करता है अपने name को respond बच्चे का उतना अच्छा नहीं है नाम से बुलाने पर भी वो अपध्यान नहीं देता है seems to be in his or her own world बच्चा अपनी दुनिया में खोया-खोया सा रहता है अगर उसके साथ में parents खेलने की कोशिश भी करें तो भी बच्चा बहुत जादा अच्छे से respond नहीं करता है दूसरे बच्चों के साथ खेलना या interact करना बिलकुल नहीं करता है बच्चा डेड़ से दो साल की उमर में भी शब्दों का प्रयोग अपने बोलचाल में नहीं कर रहा है दो साल के बच्चे दो शब्द जोड़ कर बात करना शुरू करते हैं लेकिन ऐसा वो नहीं कर पा रहा है कुछ बच्चों में ऐसा भी देखा जाता है कि वो पहले कुछ चीज़े कर रहे थे लेकिन आज उन्हें करना भूल चुके है पहले बोलना शुरू कर चुके थे, वेव करके बाए करते थे, हेलो करते थे वो आज बच्चा नहीं कर रहा है किसी abnormal movement को कॉपी करना, fingers को या अपने हाथ को हिलाना जिसे हम stimming बोलते है, पूरी बडी के साथ rocking करना, भागना, तो पे चलना इस तरह का कुछ behavior बच्चा शो कर रहा है, कुछ textures को sound और light को बहुत जादा strong reaction देना, यानि कि sensitivity towards certain stimuli जिसको हम sensory dysfunction कहते हैं, ऐसा बच्चा शो कर रहा है किसी कपड़े को बिलकुल पहनना नहीं चाहेगा, आवास थोड़ी हो तो बहुत जोर से चलना कर अपने कानों पे हाथ रख सकता है, lights को constantly देखता रहेगा, fan को देखना देख सकता है या किसी चीज को लेके गोल-गोल घुमाना शुरू कर दे, इस तरह की चीजों को बच्चा करता है में appear indifferent to pain or temperature, दर्द की तरफ बच्चे को बिलकुल महसूस नहीं हो रहा है हो सकता है, बहुत जादा जोर से लगने पर भी बच्चा बिलकुल प्रोई major reaction ना दे toys में interest नहीं लेगा, या फिर उन्हें एक unusual तरीके से sequence की form में लगाकर use करना शुरू करेगा जैसे car को लेकर हो सकता है, बच्चा उसको उल्टा करे और उसके wheels को गुमाना शुरू कर दे चीजों को लेकर गुल गुमाना शुरू करें, बॉल को लेगा तो उसको फैकने के बजाए गुल गुमाना शुरू कर सकता है smell करने के लिए अपने पास ला सकता है, बहुत देर तक चीजों को observe करने की कोशिश करेगा especially हो सकता है आख को टेड़ा करके चीजों को line में लगाने के बाद उनको एक line को pattern को follow करने की कोशिश करेगा edges की तरफ देखना या धागे को fingers के बीच में पकड़के अपनी आखों के पास लाके उसको हिलाना शुरू करेगा routine के अंदर रहना बहुत ज़्यादा पसंद करता है activities को करने का एक उसका particular तरीका या sequence रहेगा और अगर उस routine को हटा दें तो हो सकता है बच्चा बहुत ज़्यादा परिशान हो जाए और रोने लगे जोर-जोर से नीचे लेट जाए या जिसे हम meltdown कहते हैं ऐसा कुछ behavior थरो करे unusual interest की चीज़ें जैसे light switches हो सकते हैं, doors, fan, toy car के wheels या कुछ बच्चों को habit रहती है कि वो किसी तरीके की किसी भी चीज़ के साथ में एक fascination बना लेंगे जो की बहुत मुश्किल हो जाता है उन्हें distract करना उससे ऐसी चीज़ों में बहुत ज़्यादा दिमाग लगाएगा चोटी चोटी चीज़ों से बहुत ज़्यादा fearful हो सकता है बट किसी से मदद मांगने की कोशिश नहीं करेगा comfortable उसको करना मुश्किल होगा जैसे कि room में अगर light off हो जाए तो एकदम से बहुत जोर से बच्चा घबरा के वहाँ से भाग सकता है तो दोस्तों आज हमने बात करी आटिजम के warning signs या red flag symptoms के बारे में ये लक्षन वो है जो हमें indicate कर सकते हैं कि शायद हमारे बच्चे के अंदर कुछ problem develop हो रही है जिसको लेकर हमें उसको एक developmental pediatrician या child development expert को दिखाने की ज़रूरत है जो हमें ये बताए कि क्या ये दिक्कत autism की तरफ इशारा तो नहीं कर रही है जितना जल्दी हम अपने बच्चे को इन problem के साथ में ले जाकर दिखाएंगे उतना जल्दी उसका एक intervention plan बनेगा और उतना बहतर result हमें मिलेगा बच्चे के treatment में आज के वीडियो में इतना ही आशा करते हैं आपको हमारा वीडियो पसंद आया होगा और आप इसको like जरूर करेंगे चैनल पर नए है तो चैनल को subscribe कीजिए अगली बार फिर किसी और जानकारी के साथ मिलेंगे तब तक के लिए धन्यवाद